युवा की बात तो सब करते हैं, क्योंकि युवा बस मतदाता है। युवा के हक में कोई बात नहीं हो रही है। सिर्फ धर्म के आधार पर युवा को बांटा जा रहा है, सिर्फ राजनीति के लिए युवा को बांटा जा रहा है। आज तक झारखंड राज्य बने हुए 24 साल हो गया, लेकिन झारखंड का दुर्भाग्य है कि झारखंड में अभी तक नौवीं जेपीएससी ही हो पाई है। तो रोजगार नहीं है तो हम धर्म लेकर क्या करेंगे? धर्म मेरा आंतरिक चीज़ है और रोजगार मेरा बाहरी चीज़ है। देखिए, BJP धर्म बांटकर युवाओं के साथ खिलवाड़ कर रही है। आज वर्ग में युवा आपस में ही अलग अलग हुआ हुआ है।
जयराम महतो पढ़े लिखे कितने हैं, उनको कितना एक्सपीरियंस है। तो आप हमें ये बताइए कि JMM के नेता कितने पढ़े लिखे हैं, BJP के नेता कितने पढ़े लिखे हैं।
युवा देश का भविष्य होते हैं और चुनाव में जो युवाओं का मुद्दा होता है वो काफ़ी अहम होता है। तो ऐसे में लोकसभा चुनाव है तो ऐसे में हम युवाओं के बीच पहुंचे हुए हैं। आखिरकार इनसे जानते हैं कि किन मुद्दों को लेकर ये वोट करेंगे। जहां एक और रांची लोकसभा से BJP की ओर से संजय सेठ है, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस की प्रत्याशी यशस्विनी साहा है। तो सीधे तौर पर युवाओं से जानेंगे कि आखिरकार ये युवा है, किस तरीके के जो प्रत्याशी है, जो सांसद है वो चुनना चाहेंगे, ये युवा को वोट करेंगे या फिर जो जिनके पास अच्छी खासी एक्सपीरियंस है उन्हें वोट करेंगे। वोटर आईडी कार्ड है आपका?
हाँ है।
किनको वोट करेंगे आप, मतलब कैसा नेता चाहेंगे आप?
चाहेंगे जो एजुकेशन पे ज़्यादा ध्यान दे उस पर वैसा नेता चुनना चाहेंगे, जैसे कि कांग्रेस पे हम देना चाहेंगे वोट अभी पे। हाँ, कांग्रेस पे देना चाहेंगे।
क्यों?
क्योंकि वो एजुकेशन पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं और ये पे ये वो तो BJP उतना ज़्यादा नहीं ध्यान देते हैं, तो उसके ज़्यादा बेटर है उस पर तुलना में, एजुकेशन की तुलना में बोलेंगे वैसे तो।
क्यों BJP भी तो एजुकेशन के क्षेत्र में ध्यान दे रही है।
दे तो रही है, लेकिन उतना हम लोग को नहीं जितना हो पा रहा है, इसकी वजह से हम लोग को लग रहा है।
आपकी राय?
कांग्रेस से, कांग्रेस, हाँ कांग्रेस।
युवा नेता भी है कांग्रेस में।
हाँ, युवा नेता है, इसके वजह से भी तो युवा के बारे में ज़्यादा सोचेंगे, इसे हमको लगता है, और नहीं पता।
कांग्रेस सपोर्ट कर रहे हैं या फिर युवा को देखकर वोट कर रहे हैं आप?
हम कांग्रेस को सपोर्ट कर रहे हैं और युवा के लिए वो ज़्यादा ये करते हैं, तो इसके वजह से हम कहना चाहेंगे कांग्रेस के लिए ही। हाँ, कांग्रेस।
और कहीं ऐसा हुआ कि आगे जाकर युवा के लिए कोई काम ना हो तो फिर?
अब करें नहीं करें वो तो बाद की बात है, लेकिन अभी तक जो लग रहा है वो तो हमको लगता है कांग्रेस पे ही ज़्यादा ये करना चाहिए।
तो आपने सुना ये युवा है और ये चाहेंगे कि युवा ही नेता निखर कर सामने आए। तो हमारे साथ और भी कुछ लोग हैं, क्या कहना चाहेंगे आप? एक युवा है, युवा के तौर पर किसे नेता देखना चाहेंगे आप?
देखिए, इस समाज में जो सबसे ठगा महसूस वर्ग कर रहा है वो युवा का वर्ग है। युवा की बात तो सब करते हैं, क्योंकि युवा बस मतदाता है। युवा के हक में कोई बात नहीं हो रही है। जैसे कि युवा का इस बार रुझान कांग्रेस की तरफ है, क्योंकि अब युवा थक चुका है। दस साल की जो शासनकाल में BJP ने जो किया, वो ये देखा जा रहा है कि उसने सिर्फ युवा को ठगा है। चाहे शिक्षा की बात हो, चाहे रोजगार की बात हो, या चाहे एक देश में रहने की बात हो, सिर्फ धर्म के आधार पर युवा को बांटा जा रहा है, सिर्फ राजनीति के लिए युवा को बांटा जा रहा है। अगर रोजगार की बात हो, यहाँ पर चंद वर्ष पहले BJP की सरकार थी, कोई भी फॉर्म आती थी आठ सौ रुपये उसकी दाम थी भरने की, कितनी एग्जाम कराने में वो विफल हुई। ठीक है, यहाँ पर क्षेत्रीय पार्टी का काल, शासनकाल है, क्षेत्रीय पार्टी परीक्षा नहीं करवा पाती है, लेकिन युवा का दुख दर्द तो समझती है, सौ रुपये फॉर्म का दाम रखती है। जिसको
लेकिन एक, एक हम आपसे सवाल है कि ये पार्टी फॉर्म तो निकाल रही है लेकिन एग्ज़ाम नहीं हो पा रहा है, बीच में एग्ज़ाम फंस जा रहा है, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो युवा है लटकते हुए नजर आ रहे हैं। तो फिर आप ये कैसे कह सकते हैं कि जो कांग्रेस है वो एग्ज़ाम करवा रही है? एग्ज़ाम करवाना ही तो युवा के लिए रोजगार नहीं है ना।
देखिए, रोजगार की बात जहाँ तक हुई तो रोजगार में स्थानीयों को ज़्यादा मान्यता देनी चाहिए। BJP का जब शासनकाल था तो उस समय हम ये देखें कि झारखंड दरोगा का परीक्षा हुआ, उसमें अधिकतर बताइए झारखंड से कितने यहाँ के छात्र हैं जो दरोगा बने। लेकिन इस मतलब सरकार की हम बात करते हैं, जेपीएससी जो बी, जो BJP करवाने में विफल रही, आज तक झारखंड राज्य बने हुए 24 साल हो गया, लेकिन झारखंड का दुर्भाग्य है कि झारखंड में अभी तक नौवीं जेपीएससी ही हो पाई है। तो ये भी नौवीं जेपीएससी JMM के ही शासनकाल में हुई है। ठीक है, अब ये शिक्षा नीति बना रहे हैं, ये स्थानीय नीति बना रहे हैं,
ये आप कैसे कह सकते हैं कि इससे पहले BJP का शासनकाल था, उस बीच भी तो जेपीएससी की एग्ज़ाम परीक्षा हुई,
लेकिन वो विफल हो गई थी। आपको ध्यान होगा तो मेंस में
तो लेकिन अगर ये भी देखा जाए तो JMM की भी सरकार में वैसे कोई परीक्षा नहीं हुई है, तीन साल हो गए, लेकिन और अभी हाल में ही जेपीएससी की परीक्षा हुई हुई और उस बीच भी जो क्वेश्चन पत्र है वो लीक होने का मामला सामने आया है।
देखिए मैडम, क्वेश्चन लीक से तो सारे राज्य परेशान हैं। अब ये नहीं कि सिर्फ जहां पर JMM है वहीं पर क्वेश्चन लीक हो रहा है। क्या यूपी में कोई और सरकार है? यूपी में तो BJP की सरकार है। कानून व्यवस्था में कहा जाता है कि यूपी सबसे ज़्यादा कानून व्यवस्था में है, लेकिन वहां पर यूपी कांस्टेबल का कैसे परीक्षा का पेपर लीक हो जा रहा है? तो इस मामला से युवा को दूर रखना चाहिए। युवा को रखना चाहिए कि रोजगार कैसे सृजन होगा, युवा को रोजगार कैसे मिलेगा, इस मामला से रखना चाहिए। ये राजनीतिक मामला है, युवा बिल्कुल ठगा महसूस कर रहा है, युवा कांग्रेस की तरफ अपना रुझान कर रहा है। आपको ये भी चीज़ देखना चाहिए कि जब उन्नीस सौ इक्यानवे में देश के पास खाने के लिए पैसा नहीं था तो यही कांग्रेस थी जो आज देश को बचाई है। बात आदमी धर्म के आधार पर करता है, धर्म के आधार पर युवा को नहीं बांटना चाहिए, युवा को रोजगार के आधार पर।
तो ऐसे में आप खुश नहीं है जो BJP की ओर से जो राम मंदिर बनाया गया है, खुश नहीं है आप?
देखिए, राम मंदिर मेरा धार्मिक चीज़ है, धर्म को और रोजगार से इसको नहीं जोड़ा जाए। अगर मेरे पास रोजगार नहीं रहेगा और धर्म के आधार पर अगर मंदिर के सामने हम भीख मांगेंगे तो हमारा समाज हम पर हंसेगा। ठीक है, रोजगार नहीं है तो हम धर्म लेकर क्या करेंगे? धर्म मेरा आंतरिक चीज़ है और रोजगार मेरा बाहरी चीज़ है, तो हम रोजगार को देखेंगे ना।
हम तो आंतरिक चीज़ को नहीं देखेंगे, हम गर्व से हिंदू हैं तो हम अपने लिए बोलेंगे कि हम हिंदू हैं, कि हम जगह जगह ढिंढोरा पीटते चलेंगे कि हम।
आपका ये कहना है कि BJP धर्म बांट कर युवाओं के साथ खिलवाड़ कर रही है।
हाँ देखिए, BJP धर्म बांटकर युवाओं के साथ खिलवाड़ कर रही है। आज वर्ग में युवा आपस में ही अलग अलग हुआ हुआ है, कोई अलग कम्युनिटी का अलग कम्युनिटी से बात करता है, तो ये धर्म की राजनीति हो रही है, युवा की राजनीति नहीं हो रही है। युवा की राजनीति होती तो उसको बोला जाता कि रोजगार कैसे मिलेगा, युवा की राजनीति होती तो शिक्षा कैसे मिलेगा, युवा की राजनीति होती तो आईआईटी का और कितना कॉलेज खुलेगा।
मतलब आप लोग के अगर देखा जाए तो आप लोग के लिए बेहतर कांग्रेस लेकर आया है, बेहतर कांग्रेस कुछ अच्छा करेगा आप लोग के साथ।
नहीं देखिए, कांग्रेस अच्छा नहीं करेगा इसका हम लोग नहीं बात बोल सकते हैं, लेकिन BJP से युवा बिल्कुल परेशान हो चुका है। हमारे ही प्रत्याशी हैं संजय सेठ, सुबोधकांत सहाय जी जो थे, जब भी राज्य में जीते, केंद्र में मंत्री रहे, हमारा युवा जब भी उनके पास जाता था कि सर हमारे शिक्षा का परेशानी है, युवा को हल करते थे। लेकिन संजय सेठ से मिले तो मिले कहाँ इंसान। संजय सेठ के आवास पर जाता है तो संजय सेठ आधा टाइम उनका तबीयत ही खराब रहता है और आधा टाइम वो दिल्ली के ही आवास में रहते हैं। तो जब वो अपने इस राज्य में, इस संसदीय क्षेत्र में रहेंगे तब तो युवा जा करके उनसे मुलाकात करेगा, वो तो इस संसदीय क्षेत्र में रहते ही नहीं है।
कांग्रेस भी तो जब कांग्रेस का जब सांसद कांग्रेस के जब सांसद थे रांची में, तो उनकी ओर से भी तो युवाओं के लिए वैसा कोई रोजगार नहीं लाया गया है, युवाओं के लिए वैसा कोई शिक्षा में कुछ वैसी छूट नहीं दी है, तो फिर आप ये कैसे कह सकते हैं कि BJP की BJP युवाओं को ठग रही है?
देखिए, BJP
क्योंकि जो भी राजनीतिक पार्टी आती है वो युवाओं के साथ खिलवाड़ ही करती है। युवाओं को बस एक, हम ये कह सकते हैं कि युवाओं को सीढ़ी बनाकर उनके ऊपर चढ़कर अपना जो वोट है वो बटोरती है।
मैडम आप लोग हैं मीडिया से, आज इस राज्य में अगर सिर्फ रांची की बात करें तो दो यूनिवर्सिटी है। पहले के टाइम में जिस समय कांग्रेस शासनकाल में थी, बच्चा का फॉर्म भरने में मात्र तीन सौ रुपया लगता था। BJP आई, नई शिक्षा नीति को लाई, नई शिक्षा नीति के मॉडल को सही से एक्सप्लेन नहीं की। आज के टाइम में एक बच्चा सीयूटी का फार्म भरने के लिए अठारह सौ रुपया खर्च कर रहा है। क्या झारखंड जैसे जहां पर अत्यंत पिछड़े लोग होते हैं, ट्राइबल्स एरिया के लोग होते हैं, वो अठारह सौ रुपया एक युवा सृजन करके सीयूटी का फार्म भरेगा? सीयूटी के फार्म भरने के बाद क्या चांसलर पोर्टल के द्वारा फिर से वो सात सौ रुपया आवेदन लगा करके भरेगा? तो वो तो युवा को ठगा जा रहा है ना। आप अठारह सौ रुपया सीयूटी के द्वारा आप केंद्र को आप अठारह सौ रुपया कर वो सृजन करवा दिए, फिर स्टेट यूनिवर्सिटी में वो सात सौ रुपया फॉर्म के लिए भरेगा, तो वो तो युवा ठगा ही हुआ। तीन हजार तो रुपये उसके फॉर्म में और परीक्षा देने में ही चला गया। और कांग्रेस के सरकार के समय में आप किसी भी कोर्स की बात करें तो साल भर में मात्र पैंतीस सौ रुपया किसी भी रेगुलर कोर्स का कोर्स फी था, और उस कोर्स फी को जो है BJP के शासनकाल में दो हज़ार चौदह से अठारह के बीच में जो है,
लेकिन ऐसे कई सारे युवा हैं, रांची के ही युवा हैं जो BJP से काफ़ी प्रभावित हो रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अब BJP इंडिया को आर्थिक रूप से मजबूत कर रहा है।
देखिए आर्थिक रूप से मजबूती क्या हुआ, वो पढ़ा लिखा नहीं होगा युवा जो बोल रहा है कि BJP आर्थिक रूप से भारत को मजबूत कर रहा है। आज बात करें बहुत सारे सिनारियों के बीच में, तो आप देख सकते हैं कि वो ऑनलाइन माध्यम में भी आपको दिख जाएगा कि बहुत सारे सिनारियों में भारत पिछड़ा। आर्थिक मजबूती होता क्या है? अगर उन्नीस सौ इक्यानवे में कांग्रेस नहीं रहती तो ये आर्थिक स्थिति जो आज हम बैठ के बात कर पा रहे हैं वो आज होता ही नहीं। फिर से आज हम किसी न किसी के गुलाम।
BJP BJP ने भी तो काम किया है, काफ़ी काम किया है देश में। और अगर हम झारखंड में बात करें तो झारखंड में कई सारे युवाओं के लिए काम किए गए हैं।
झारखंड में युवाओं के लिए BJP के द्वारा आपका कोई सिनारियो होगा जो काम किया गया। अगर रोजगार की बात होती कि BJP ने रोजगार दिया, BJP ने युवाओं के लिए कार्य किया, तो BJP यहाँ की विधानसभा के चुनाव में इतनी बुरी तरह से नहीं हारती। अगर BJP हारी है तो अगर उसने युवाओं के लिए काम किया तो वो राज्य सरकार की जवाबदेही है। कहाँ गया राज्य सरकार? वो फिर से रिपीट होता ना उसका सरकार, तो BJP की तो सरकार आई ही नहीं। इसलिए हम ये कर रहे हैं। आज देश में देखिए, आप आर्थिक बात करती हैं, सहारा जैसा कंपनी आज कितने मध्यवर्गीय लोगों का पैसा लेकर के BJP ने उस पर ऐसा पॉलिसी बना दिया है कि लोग,
मतलब ये कह सकते हैं कि युवाओं का, युवाओं की जो पसंद है वो अब कांग्रेस की ओर जा रही है।
हाँ, युवाओं का पसंद कांग्रेस के लिए इसलिए जा रही है क्योंकि BJP से कांग्रेस ही नहीं, हर वर्ग का इंसान जो है परेशान है। मध्यम वर्ग के इंसान के लिए बात करें, सहारा जैसे में अपने खून पसीना का कमाई।
ठीक है, ठीक है। तो सुना अपने युवाओं का कहीं ना कहीं ये कहना है कि वो कांग्रेस के के जो प्रत्याशी है यशस्विनी शाह, उन्हें युवा सांसद के तौर पर देखना चाहिए। तो ऐसे में हमारे साथ कुछ और भी युवा वोटर हैं जो कि पहली बार मतदान करेंगे। आखिरकार जानेंगे कि उनकी जो पसंद है सांसद के तौर पर वो किसे लाना चाहेंगे और कैसा नेता चाहेंगे। क्या कहेंगे आप,
हम तो जे बी एस एस को ही सपोर्ट करेंगे क्योंकि वो स्टूडेंट के लिए लड़ रहे हैं, तो हमारा भी फर्ज बनता है कि स्टूडेंट के लिए जो लड़े हमारा वोट बस उसी को जाए।
क्या मुद्दा है आपका, किन मुद्दा को लेकर आप आगे बढ़ेंगे और अपना वोट देंगे आप?
बस जो यहाँ पे कांग्रेस और BJP ने जो अभी तक जैसे कि जेपीएससी हुआ, सारा क्वेश्चन लीक बाहर के बाहर के सदस्यों का ही नौकरी होते आ रहा है। अभी तक जैसे झारखंड के छात्रों में कोई ध्यान ही नहीं दे रहा है, तो शायद जयराम महतो ये चीज़ ला सकते हैं हमारे लिए, जो छात्र के लिए लड़ रहे हैं।
आप जयराम, आप बताइए आपका क्या मुद्दा है?
जी।
जैसे कि हम लोग विद्यार्थी हैं तो विद्यार्थी का सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी। बेरोजगारी हटेगा, जिस जो पार्टी हमारे बेरोजगारी को हटाएंगे हम मूल रूप से उनको वोट करेंगे, उनका समर्थन करेंगे। यहाँ तक जो भी एग्ज़ाम होते आए हैं, अगर फेयर एग्ज़ाम होते हैं, फेयर कंडक्शन होता, रिज़ल्ट आता, तो इस तरह का बेरोज़गारी नहीं होता। तो इसका एक मूल रूप से कारण ये हुआ होगा कि जो हमारे गवर्नमेंट रहे हैं अभी तक, उनका सही से शासन नहीं रहा, वो सही से एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं कर पा पाए, कंडक्ट करवाए तो पेपर लीक रोक नहीं पाए। ये ज़िम्मेदारी बनता है सरकार का। और इसके विरोध में जो इनके विरोध में आए हमारे सामने नेता है, तो वो हमारा आप सपोर्ट कर रहे हैं, वो विद्यार्थी का कष्ट समझ रहे हैं, तो ज़ाहिर सी बात है हम भी उनको सपोर्ट करेंगे।
किनको सपोर्ट कर रहे हैं?
जयराम महतो को।
जयराम महतो। क्यों, क्या क्या वो तो कभी अच्छी खा मतलब उनके पास एक्सपीरियंस भी नहीं है, तो फिर आप कैसे भरोसा कर सकते हैं जयराम महतो को?
एक्सपीरियंस की बात है तो एक्सपीरियंस स्टूडेंट के पास भी नहीं होता।
बस स्टूडेंट की बात नहीं किया जा सकता, ऐसे बहुत से वर्ग के लोग हैं जो रोज़गार के लिए दर दर भटक रहे हैं या फिर महंगाई को लेकर दर दर भटक रहे हैं, तो फिर आप जयराम महतो पर यकीन नहीं कर सकते हैं ना।
यकीन कर सकते, जैसे कैसे कर सकते हैं?
वो स्टूडेंट के लिए सही है, लेकिन जो युवा पढ़ लिख लिए, जो रोज़गार के लिए के लिए बेरोजगार बेरोजगार हो रहे हैं, वैसे
वो आवाज़ सिर्फ स्टूडेंट का बेरोजगारी हटाना ही सिर्फ मुद्दा नहीं है। स्टूडेंट के बेरोज हटारी हटाने में सबसे पहले फॉर्म में जो पैसे आते हैं वो कहाँ से आते हैं, तो वो जो कष्ट है वो कौन बताएगा। हर बार हर एग्ज़ाम में नया फॉर्म आता है, पाँच सौ हज़ार इतना फॉर्म जाता है, तो पैसा कहाँ से आएंगे, स्टूडेंट कहाँ से लाएगा। अल्टीमेटली उसके पास सोर्स होना चाहिए, इनकम का सोर्स होना चाहिए। इनकम का सोर्स होगा मतलब कि बेरोजगारी हटेगा तभी तो। तो ये आखिर बेरोजगारी किसी भी हद तक और किसी तरह से जाना चाहिए, ज़रूरी नहीं सरकारी नौकरी से ही आएगा, और भी बहुत सारे सेक्टर्स हैं जहाँ से बेरोजगारी हटाया जा सकता है। तो हमें जिस तरह से अभी तक जो नेता रहे उन पर भरोसा नहीं रहा, और ये आए हैं तो उनको हम अभी कांग्रेस या BJP को लाएँ या जयराम महतो को लाएँ तो इन पे भरोसा नहीं रहा, तो ये हमको उभरते दिख रहे, इस कारण से हम उनके पास आए।
कांग्रेस की ओर से भी युवा एक नेता प्रत्याशी के तौर पर खड़ी हुई है, तो क्या उनके लिए क्या कहेंगे? युवा, आप युवा है और
हम हमको कांग्रेस आइडियोलॉजी अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि एगो कांग्रेस जो है नेशनल लेवल पार्टी है, तो उसका आइडियोलॉजी बहुत सही नहीं लगता है।
तो आप सुन सकते हैं किस तरीके से युवा है वो अपना रुझान किसी और ही तरफ लेकर जा रहे हैं। हालांकि कुछ युवाओं का ये कहना है कि ना तो वो कांग्रेस पे भरोसा कर सकते हैं और ना ही BJP पे, वो इस बार किसी नए चेहरे को चांस देना चाहते हैं। ऐसे में हमारे साथ कुछ और भी स्टूडेंट हैं, सीधे तौर पर उनसे जुड़ेंगे और उनसे जानेंगे आखिरकार किन मुद्दे मुद्दा को लेकर वो आप आगे बढ़ेंगे। आप एक महिला है, कहीं ना कहीं आप जब आप घर से निकलती होंगी शाम में तो आपको एक डर बना होता होगा कि इस किस माहौल में हम निकले या नहीं निकले, सुरक्षा का सुरक्षा को लेकर आप किससे अपना वोट देंगे और कैसा नेता चाहेंगे आप?
फ़िलहाल तो अभी यही चाहेंगे कि कुछ करें। अभी कुछ भी वैकेंसी निकलता है तो कैंसल हो जाता है, घूस वूस जो भी होता है तो पहले वो सब हो, वो चाहे।
युवा है आप और युवा कैसा नेता चुनना चाहेगा?
शिक्षित जो समझे युवा को हमेशा से अभी पाँच छः साल में एक ही चीज़ जो मतलब पुराना जो हो हो रहा है वही न्यू अभी भी हो रहा है। हम लोग चाहते हैं कि अभी कुछ नया नेता हो, जो जयराम महतो अभी खड़ा होना चाहते हैं। हम लोग चाहते हैं कि वो इस बार उनको चुने, बस।
मुद्दा क्या रहेगा आपका?
मतलब?
मुद्दा क्या रहेगा, किन मुद्दे को लेकर वोट करेंगे?
हाँ, अभी नौकरी, वही शिक्षा को लेके थोड़ा सुधार।
सुरक्षा नहीं?
नहीं नहीं चाहिए, सुरक्षा भी चाहिए, तो नौकरी के साथ साथ थोड़ा सुरक्षा भी, एजुकेशन के मामले में भी थोड़ा अभी।
जैसा कि आपने थोड़ा देर पहले कहा कि जैसे कि जयराम महतो पढ़े लिखे कितने हैं, उनको कितना एक्सपीरियंस है, तो आप हमें ये बताइए कि JMM के नेता कितने पढ़े लिखे हैं, BJP के नेता कितने पढ़े लिखे हैं।
लेकिन जो प्रत्याशी के रूप में सामने आ रहे हैं उन्हें तो अच्छी खासी एक्सपीरियंस है ना, तो वो
एक्सपीरियंस जीतने के बाद हर कोई को हो जाता है। जैसे कि हम पहले ही अगर नर्सरी क्लास में एडमिशन करा रहे होते तो पहले तो हमें पता नहीं होता कि हमें पढ़ना क्या है। शुरुआत तो हमें क ख से ए बी सी डी से ही करना होता है। जैसे कि अगर जयराम महतो जीतता है तो एक्सपीरियंस के तौर पे उसे वो एक्सपीरियंस मिलेगा ना, अगर जीतेंगे तो मिलेगा, अदरवाइज ऐसे कैसे मिल सकता है।
तो क्या लगता है कि वो आप लोग का जो आप मुद्दा है उस पर विचार करेंगे अगर जीत जाते हैं तो?
जी बिल्कुल।
अगर नहीं हुआ तो?
नहीं हुआ तो आगे विधानसभा का चुनाव है, आगे विधान, अभी तो लोकसभा है, अभी लोकसभा में टक्कर देते हैं, क्या होता है देखते हैं।
तो आपने देखा कि इस तरीके से जो युवा वोटर है वो कह रहे हैं कि जो हमारा मुद्दा है वो शिक्षा पे होना चाहिए और साथ ही रोजगार पे भी विशेष ध्यान रहना चाहिए। वही महिलाओं का कहना है कि जो उनका मुद्दा है वो विशेषकर सुरक्षा पे भी होना चाहिए और सीधे तौर पर जो शिक्षा को लेकर जो नई नई नीतियाँ बनाए उस पर बात करें, वैसा ही हम अपना नेता चुनेंगे। और कुछ ऐसे भी लोग थे जो पहली बार वोट कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि जो भी सांसद जो सांसद आए उनके लिए काम करे। अपने वीडियो जर्नलिस्ट संतोष के साथ महक मिश्रा, the news post, Ranchi.